Hello students and welcome back to our channel Siraj Shaikh degree study. आज income from business and profession का लेक्चर नंबर वन है, जिसमें हम कवर करेंगे नए points of business profession. Start करेंगे आज का क्लास। देखो, इन the previous lecture मैंने कंप्लीट करवाया था income from business and profession, बराबर है। मैंने आपको बताया कि इंडिविजुअल कितने सोर्स ऑफ इनकम जनरेट कर सकता है, पांच। कौन से कौन से? Salary, house property, business profession, capital gain, other source. जिसमें से मैंने क्या क्या कवर किया है, सैलरी, हाउस प्रॉपर्टी। आज तीसरा इनकम जनरेट कर रहे हैं, income from business and profession. अभी क्या है, एक इंडिविजुअल है, इंडिया में रहता है, खुद का बिजनेस कर सकता है, बराबर है। बट बिजनेस में दो टाइप के बिजनेस है। एक तो होता है सोल प्रोप्राइटर, अकेला आदमी बिजनेस करने वाला। एक होता है पार्टनर्स या बड़ा कोई ऑर्गेनाइजेशन, बराबर है। अगर सोल प्रोप्राइटर है, अनपढ़ है, फिर वो बिजनेस तो कर रहा है, तो उसको हिसाब किताब इतना अच्छे से नहीं आता रहेगा। पढ़ा लिखा है तो उसे मालूम है भाई ट्रेडिंग अकाउंट बनता है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनता है, उसका हिसाब ऐसा होगा, हाँ या नहीं। जो सादा आदमी है वो हिसाब किताब कैसे करता है, कितना पैसा आया, कितना पैसा गया, बच गया मेरा प्रॉफिट, नॉर्मल आदमी। बट प्रोफेशनल है, कितना खर्चा हुआ, कितना फायदा हुआ, खर्चा कितना, फायदा कितना, जो बच जाएगा वो प्रॉफिट या तो लॉस होगा। अगर इनकम ज्यादा है, एक्सपेंस कम है तो प्रॉफिट। दोनों में डिफरेंस है। पैसा आएगा, पैसा जाएगा, जो पैसा बच गया उसके लिए सरप्लस प्रॉफिट, बराबर, ये नॉर्मल इंडिविजुअल। लेकिन अगर कोई बिजनेस वाला है तो वो क्या करेगा गायत्री, कितना खर्चा हुआ, कितना इनकम हुआ, इनकम में से एक्सपेंस माइनस करूंगा तो प्रॉफिट या तो लॉस आएगा। तो आपका जो बिजनेस प्रोफेशन का सम होगा वो ऐसे दो टाइप के क्वेश्चन पे होगा। एक होगा receipts and payment. Receipt payment eleventh standard में कैश बुक, पैसा आ रहा है तो रिसिप्ट, जा रहा है तो पेमेंट, ऐसा कुछ आपने पढ़ा होगा, ठीक है। तो एक क्वेश्चन रहेगा जिसमें रिसिप्ट पेमेंट हर्ष अपने को दिया रहेगा। रिसिप्ट मतलब कितना पैसा आया, कितना पैसा गया। और दूसरा होगा प्रॉफिट एंड लॉस या income and expenditure account. Profit and loss या तो इनकम, दोनों सिमिलर है। Debit all expense and losses, credit all incomes and gain. Expense और इनकम दिया है, इनकम ज्यादा है, एक्सपेंस कम है तो प्रॉफिट आएगा।
प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट ऐसी होता है ना, देखा ना सबने? चलिए ठीक है। तो जब आपका इनकम फ्रॉम बिजनेस प्रोफेशन की बात करूं तो दो टाइप के क्वेश्चन होंगे। एक होगा रिसिप्ट एंड पेमेंट। अब रिसिप्ट एंड पेमेंट के अंदर सम कैसे सॉल्व करें, इसका सम स्टार्ट होगा रिसिप्ट साइड से। प्रॉब्लम चालू करेंगे हम लोग रिसिप्ट साइड से। रिसिप्ट साइड पे जाएंगे और क्या करेंगे, तो रिसिप्ट साइड पे जाने के बाद जितने भी बिजनेस रिसिप्ट है, बिजनेस रिसिप्ट मतलब वो पैसा जो बिजनेस से आया है, वो पैसा जो बिजनेस से आया है वो सब हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। रिसिप्ट साइड पे जाएंगे, ऐड करेंगे बिजनेस रिसिप्ट। बात समझा? पेमेंट साइड पे जाएंगे, पेमेंट साइड पे जाएंगे और लेंगे बिजनेस एक्सपेंस या तो पेमेंट, और उसे क्या करेंगे, सिंपल रिसिप्ट में पेमेंट माइनस करेंगे, जो आंसर आएगा वो आएगा इनकम फ्रॉम बिजनेस और प्रोफेशन। समझ में आया? ये रिसिप्ट पेमेंट के टाइम, ओके। लेकिन ये चीज उल्टा हो जाएगा अगर क्वेश्चन प्रॉफिट एंड लॉस या इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट दिया है तो इस केस में प्रेजेंटेशन चेंज हो जाएगा। दोनों में फर्क क्या है वो एक्सप्लेन कर रहा हूं मैं, बट आपका दो टाइप का क्वेश्चन, एक रिसीप्ट पेमेंट का क्वेश्चन और एक प्रॉफिट एंड लॉस या income expenditure, one and the same. ऐसा क्वेश्चन है तो प्रॉब्लम चालू होगा नेट प्रॉफिट या तो लॉस से, ठीक है। नेट प्रॉफिट या तो लॉस जो भी क्वेश्चन में दिया रहेगा वो आपको दिया, क्योंकि प्रॉफिट एंड लॉस है या इनकम एंड एक्सपेंडिचर तो नेट प्रॉफिट या लॉस तो मालूम ही रहेगा, ठीक है। इसमें हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे, ऐड करेंगे expenses not related to business और प्रोफेशन। मतलब क्या, एक्सपेंस साइड पे जाओगे, क्योंकि प्रॉफिट एंड लॉस है मतलब एक्सपेंस और इनकम साइड रहेगा ही ना। एक्सपेंस साइड पे जाएंगे और एक्सपेंसेस से बात करेंगे, भैया तू कौन कौन सा एक्सपेंस है, बिजनेस का है या पर्सनल है?
अरे हमने बिजनेसमैन को पगार दे दिया, बिजनेसमैन तो खुद है, पगार ले रहा है मतलब पर्सनल खर्चा कर रहा है। जब ये पर्सनल खर्चा कर रहा है ऐड कर दो, ब्याज मांग रहा है ऐड कर दो, पैसा रिजर्व कर रहा है ऐड कर दो। इन शॉर्ट ऐड करना है expenses not related to the business, मतलब ऐसा खर्चा जो बिजनेस का नहीं है फिर भी इसने लिख के रखा है, समझा? Add expenses not related to the business, understood? पक्का? एंड माइनस करेंगे income not related to business और प्रोफेशन। अरे समझा? हाँ पक्का समझा है। कुछ एक्सपेंसेस होंगे, कुछ इनकम होगा, इन सब को ऐड लेस करके जो आंसर आएगा ये होगा income from H sorry business profession. समझ में आ गया? दोनों का कंसेप्ट बैठ गया। क्वेश्चन रिसिप्ट पेमेंट हो सकता है, क्वेश्चन इनकम एक्सपेंस या प्रॉफिट एंड लॉस हो सकता है, ठीक है। अब दोनों में बेसिक क्या है, इधर बिजनेस का रिसिप्ट बिजनेस का, इधर बिजनेस का नहीं बिजनेस का नहीं, क्यों ऐसा ऐसा क्यों, वो आपको मालूम होना चाहिए। मैं बोल रहा हूं मैं कैश अकाउंट मेंटेन कर रहा हूं पैसा का, तो कितना पैसा आया कितना पैसा गया यही मालूम पड़ रहा है। अब वो पैसे में बिजनेस का कितना है आया, कितना बिजनेस आ गया वो मालूम करना है ना, क्योंकि मैं क्या कैलकुलेट कर रहा हूं, इनकम फ्रॉम बिजनेस ना, तो मैं रिसिप्ट में कौन सा रिसिप्ट लूंगा, जो बिजनेस का रिसिप्ट है, समझा। पेमेंट में कौन सा लूंगा, जो बिजनेस का पेमेंट है, इसलिए रिसिप्ट पेमेंट में बिजनेस का रिसिप्ट और बिजनेस का एक्सपेंस। प्रॉफिट एंड लॉस, अरे सर ये तो बिजनेस ही होता है, प्रॉफिट एंड लॉस मतलब बिजनेस करने वाला इंसान है, और बिजनेस करने वाला इंसान बिजनेस का खर्चा रिकॉर्ड करना चाहिए, पर्सनल रिकॉर्ड करना चाहिए क्या? नहीं, मतलब जो प्रॉफिट है ये बिजनेस का होना चाहिए था, बट इसके अंदर कुछ खर्चा ऐसा होगा जो उसका पर्सनल होगा, समझ में आया? इसलिए हमको इस प्रॉफिट के अंदर ऐड करना है खर्चा, माइनस करना है इनकम जो कि बिजनेस का नहीं है। यहाँ पे बिजनेस का है, यहाँ पे बिजनेस का नहीं है, क्योंकि ये बिजनेस नहीं है बट ये बिजनेस है। जब ये बिजनेस नहीं है तो इसमें हमने बिजनेस रिसिप्ट बिजनेस पेमेंट लिया, जब ये बिजनेस का है तो इसमें जो बिजनेस का नहीं है, जो बिजनेस का नहीं है वो ऐड और लेस का। कंसेप्ट बैठा क्या दिमाग में, क्या अभी भी बाउंसर जा रहा है? ईशा वापस एक बार, राहुल, आदित्य वापस, चल ये कौन सा account? Profit and loss. Profit and loss कौन मेंटेन कर रहा है? बिजनेसमैन। तो बिजनेसमैन क्या रिकॉर्ड करना चाहिए? अरे बिजनेस का खर्चा ही रिकॉर्ड करना चाहिए, क्योंकि तू पढ़ा लिखा है, तेरे को तो मालूम है इसमें तो बिजनेस ही आना चाहिए। तूने पर्सनल लिख दिया है, अरे ये पर्सनल लिख दिया है, बिजनेस का नहीं है। मतलब जो प्रॉफिट आया है इसके अंदर पर्सनल खर्चा भी उसने डाला है, वो निकालना पड़ेगा ना अपने को। तो इसलिए हम लोग क्या करेंगे, प्रॉफिट के जो भी नेट प्रॉफिट या लॉस रहेगा ऐड करेंगे खर्चा जो बिजनेस का नहीं है और फायदा जो बिजनेस का नहीं है। सर फायदा बिजनेस का नहीं है, मैंने पैसा इन्वेस्ट करके रखा, उस पर ब्याज मिल गया, मैंने इनकम साइड पे दिखा दिया, ये तो बिजनेस का नहीं है, तेरा पर्सनल लिखा है, निकाल दो उसमें से, माइनस कर दो। बस समझा। और उधर क्या है, कितना पैसा आ रहा है, कितना, इसको इसको कोई हिसाब किताब ही नहीं है, पैसा आ रहा है लिखते जा रहा है, पैसा आया पैसा आया पैसा आया पैसा आया, पेमेंट गया पेमेंट गया पेमेंट, ये रिकॉर्ड कर रहा है। तो अब हमको क्या करने का इसमें से, अरे जो जो पैसा आया उसमें बिजनेस का कौन सा है, अच्छा ये बिजनेस का है, बाजू में निकाल, पेमेंट बिजनेस का है, बाजू में निकाल, दोनों को माइनस कर तो बिजनेस का इनकम या लॉस मालूम पड़ जाएगा। बैठा दिमाग में दोनों कंसेप्ट। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सर क्या इंपॉर्टेंट है? प्रॉफिट एंड लॉस, क्योंकि एग्जाम में चांसेस ये रहते, लेकिन बोलते हैं ना नसीब खराब, तो ये तो नसीब खराब नहीं होने देना, अपने को कंसेप्ट क्लियर कर लेना कि दिमाग में अगर बैठ गया ना रिसीप्ट पेमेंट तो भी आप सम तो सॉल्व कर सकते हो। ओके पक्का। और एक बात, बात आता है एक एक्सपेंसेस, ऐसे तो बहुत सारे हैं बट इसमें इंपॉर्टेंट वन जो मेरे को लगता है वो है, क्या लिखा, डेप्रिसिएशन। मालूम है इसके बारे में क्या है ये? असेट का वैल्यू कम करना, और बिजनेस के लिए तो लॉस ही है, है नहीं? ये आपको इधर मिलेगा क्या? ये आपको मिलेगा इधर, क्योंकि रिसीप्ट पेमेंट में डेप्रिसिएशन का काम ही नहीं ना, पैसे से लेन देन ही नहीं है इसका, नॉन कैश आइटम है ये, तो वो तो आएगा इधर ही, बराबर है। अब डेप्रिसिएशन का जो रूल बता रहा हूं ध्यान रखना, कोई टीचर नहीं बताएगा। डेप्रिसिएशन तीन टाइप, तीन टाइप, एक खाली क्वेश्चन में है, एक खाली एडजस्टमेंट में, एक क्वेश्चन में भी है और एडजस्टमेंट में भी है। ध्यान से सुनो क्या बोल रहा हूं। डेप्रिसिएशन करी ना तीन टाइप का हो सकता है, एक सिर्फ क्वेश्चन में दिया है, मतलब सिर्फ प्रॉफिट एंड लॉस में दिया है, एक सिर्फ और सिर्फ एडजस्टमेंट में दे दिया है, और एक क्वेश्चन में भी दिया है और एडजस्टमेंट में दिया है, बराबर। हाँ, तीन टाइप समझ में आया। एक क्या है गायत्री? क्वेश्चन, एक क्या है एडजस्टमेंट, और एक क्या है दोनों, बराबर है। अगर डेप्रिसिएशन अगर डेप्रिसिएशन क्वेश्चन में है तो you can ignore, आप इग्नोर कर सकते हो। समझ में आया? क्वेश्चन में है डेप्रिसिएशन को आप इग्नोर कर सकते हो।
एडजस्टमेंट में है माइनस करने का, एडजस्टमेंट में है तो माइनस करने का, माइनस करने का, ठीक है, माइनस करने, इनकम नहीं माइनस करने का। तीसरा दोनों में है, अब दोनों में है तो क्या करने का, ऊपर वाला प्लस नीचे वाला माइनस। ऊपर वाला मतलब प्रॉफिट एंड लॉस जो क्वेश्चन में दिया है और जो एडजस्टमेंट में दिया है। ऊपर वाला मतलब क्वेश्चन वाला प्लस एडजस्टमेंट वाला माइनस। समझा कंसेप्ट? सिर्फ क्वेश्चन भाई इग्नोर करेगा चलेगा, इग्नोर किया चलेगा, नहीं तो ऐड कर दो। खाली एडजस्टमेंट खाली क्वेश्चन में दिया है, you can ignore the thing, मैं इग्नोर ही करता हूं। खाली एडजस्टमेंट में दिया है माइनस। सर आप क्यों इग्नोर करते? Depreciation is business expense, personal थोड़ी है। मैंने क्या कहा था, एड एक्सपेंसेस not related, भाई ये तो बिजनेस का है, इग्नोर मारो। समझा? एडजस्टमेंट में दिया है माइनस करो, दोनों में दिया है ऊपर प्लस नीचे माइनस, ऊपर वाला प्लस नीचे वाला माइनस। समझा ये? पक्का? ज्यादा बड़ा सम नहीं है, छोटा सा एक सम करेंगे ताकि थोड़ा सा कंसेप्ट समझ में आ जाए। हाँ हाँ, क्या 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 मेरे को समझा नहीं। एक्सपेंस है, लॉस है, माइनस किया, किधर? दोनों वाला, हाँ ठीक है, माइनस करने का। हाँ एक सवाल आया है, जरा ध्यान से सुनना। सर एडजस्टमेंट में और थोड़ा सर एक्सपेंसेस है, एक्सपेंसेस है तो आप ऐड कर रहे हो, बराबर है। देखो ध्यान से, ऐसा बेसिक है, सबको आ सकता है डाउट, इसको नहीं सबको आ सकता है। एडजस्टमेंट वाला माइनस कर रहे, जबकि डेप्रिसिएशन तो एक्सपेंस है, तो एक्सपेंस तो आपने बोला ऐड करने का, तो आप माइनस क्यों कर रहे हो? ये मेरा डाउट है, आपका भी होना चाहिए था, इसका है, सबका है, कुछ तो लोचा है। अरे डेप्रिसिएशन का मतलब असेट का वैल्यू कम करना है। ध्यान दे ध्यान दे ध्यान दे ध्यान दे, उसने ऊपर लिखा ही नहीं है, क्वेश्चन में लिखा ही नहीं है, खाली उसने एडजस्टमेंट में दिया है, हाँ या नहीं? इसका मतलब जो प्रॉफिट आया है उस प्रॉफिट में उसने खर्चा दिखाया नहीं है, दिखाया है क्या? तो इनकम दिखा सकता है क्या डेप्रिसिएशन? मतलब मेरा जो इनकम हुआ है ना, ये जो इनकम हुआ है ये विदाउट डेप्रिसिएशन है, जो इनकम हुआ है वो विदाउट डेप्रिसिएशन है, और डेप्रिसिएशन मेरे लिए एक्सपेंस है बिजनेस का, तो इस इनकम में वो तो कम करना पड़ेगा कि नहीं, बिजनेस का इनकम चाहिए कि नहीं, तो इसलिए एडजस्टमेंट का वैल्यू माइनस है। अभी भी नहीं करता है तो वापस से एक्सप्लेन करता है दूसरा लैंग्वेज में, वापस करने का है, लगा मेरे को। ऐका ये क्या दिया होता है, क्या दिया होता है ये प्रॉफिट या लॉस किसका दिया होता है, बिजनेस का। काय को मगजमारी करने का, डायरेक्ट लिख दो ना सर। अरे ऐक रे पवार, मेरे को डायरेक्ट माहिती है ना, तो इतना मगजमारी काय को सर, प्रॉफिट है लिख दो income from business profession. लेकिन ऐसा डायरेक्ट लिखना रहता तो टॉपिक ही नहीं होता ये, है ना। रियली ध्यान दे दो। लेकिन ऐसा पूरा लग रहा है, कोई नहीं, हरी दिख रही है। <laughs> इधर ध्यान। तो ये प्रॉफिट दिया था, मैं डायरेक्ट लिख सकता था, लेकिन केशव मैं नहीं लिख रहा हूं। क्यों? क्योंकि ये जो प्रॉफिट ये प्योर प्रॉफिट नहीं है। आ, बारिश का सीन है, पानी गिरते रहेगा, तो ध्यान दो, टिप टिप बरसा पानी, पानी में आग लगी, तो ध्यान दे। तो ये जो प्रॉफिट है डायरेक्टली दिया था हर्ष, मैं डायरेक्ट लिख सकता था income from business profession net profit खत्म, बट नहीं लिखा। क्यों? क्योंकि ये जो प्रॉफिट दिया है इसके अंदर कुछ खर्चा या कुछ फायदा ऐसा जो पर्सनल होगा, तो अपने को वो निकाल के प्योर बिजनेस का प्रॉफिट दिखाना है, इसलिए ये सब चीज कर रहे हो। ये समझा आपको? अब मैं कह रहा हूं कि भाई डेप्रिसिएशन क्वेश्चन में दिया है, क्वेश्चन में दिया मतलब इसके अंदर ये प्रॉफिट के अंदर वो ऑलरेडी माइनस हुआ रहेगा, तो आप उसको क्या कर दो, इग्नोर, क्योंकि ये प्रॉफिट प्योर प्रॉफिट हो जाएगा। क्योंकि अगर आपने डेप्रिसिएशन निकाल दिया तो बिजनेस का खर्चा निकाल दिया, प्रॉफिट कम हो जाएगा ना, इसलिए ऊपर वाला हम इग्नोर कर। समझ में आया? अब एडजस्टमेंट की बात, ये जो प्रॉफिट है इसके अंदर उसने ये डेप्रिसिएशन माइनस नहीं किया, इसलिए तो एडजस्टमेंट में आया है, तो अपने को क्या करना पड़ेगा? क्यों? क्योंकि तुमने एडजस्टमेंट सॉल्व ही नहीं किया ना, तो जो प्रॉफिट है इसके अंदर खर्चा दिखाया नहीं है, माइनस करना पड़ेगा, इसलिए एडजस्टमेंट वाला माइनस करते। समझा? समझा सर? दोनों में दिया है, ऊपर और नीचे दोनों दिया, तो ऊपर भी डेप्रिसिएशन है नीचे भी डेप्रिसिएशन है, तो नीचे वाला माइनस करना है तो ऊपर वाला ऐड करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि हो सकता है ऊपर जो डेप्रिसिएशन दिया है वो कम है, नीचे दिया है वो ज्यादा है, या नीचे वाला कम है और ऊपर वाला ज्यादा है, तो अपने को एग्जैक्ट एक्सपेंस कितना है वो मालूम होना चाहिए, इसलिए ऊपर वाला ऐड और नीचे वाला माइनस। और अभी भी दिमाग में नहीं बैठ रहा है, अभी भी नहीं बैठ रहा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिंपल ये बात याद रखो, ये जो एक्सपेंसेस है ये जो प्रॉफिट है, मैं बोल रहा हूं मैंने दस हजार रुपया कमाया, मैंने दस हजार रुपया कमाया, प्रॉफिट है मेरा, और उसके अंदर ये सब चीजें है पहले से। तो उन्होंने कहा भाई दस हजार के अंदर मेरा दो हजार तो बिजनेसमैन का सैलरी है, ये दस हजार के अंदर दो हजार तो बिजनेसमैन का सैलरी, तो क्या दस हजार बिजनेस का प्रॉफिट है? नहीं, तो दो हजार निकालना पड़ेगा ना। तो कितना प्रॉफिट दिखाओगे? आठ हजार। हाँ या नहीं? क्लियर? सर आप तो ऐड कर रहे हो, क्योंकि प्रॉफिट है तो प्रॉफिट के अंदर इनकम माइनस होगा, एक्सपेंसेस क्या होगा? ऐड होगा, तो अपने को जाके इनकम मिलेगा। समझा क्या कुछ गायत्री? टेंशन मत ले, नहीं समझा तो पांच बार और, लेकिन समझना इंपॉर्टेंट है। खर्चा है प्रॉफिट में add, because debit all expense and losses, credit all incomes and gain, expenses debit यानी कि ऐड, इनकम क्रेडिट यानी कि माइनस। नहीं, थोड़ा सा कल है, एक सम करेंगे तो आइडिया आ जाएगा। इतना ठीक है ना अभी तक? रिसीप्ट पेमेंट में क्या लिखने का? Business receipt, business expense. Profit and loss में क्या लिखने का? Unrelated expenses, unrelated income, expenses not related to business, income not related to the business. Depreciation ऊपर इग्नोर, नीचे माइनस, दोनों ऊपर ऐड नीचे माइनस। याद रहेगा पक्का? चलिए बढ़ेंगे सम की तरफ, देखते हैं क्वेश्चन क्या दिया है। क्वेश्चन दिया है from the following profit and loss account. Question specify किया है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट दिया है। For the year end twenty two, compute business income, particular rupees particular rupees दिया है। प्रॉब्लम स्टार्ट होगा नेट प्रॉफिट या तो लॉस से। इसको क्या हुआ है? प्रॉफिट कितने का देखो, सिक्सटी नाइन थाउजेंड। देखो लास्ट में दिखेगा नेट प्रॉफिट कितना है, सिक्सटी नाइन थाउजेंड। तो हमारा प्रॉब्लम चालू, कॉलम्स मालूम है, पर्टिकुलर रुपीज रुपीज, ऊपर name, previous year, assessment year, status, वो सेम डालोगे। प्रॉब्लम चालू करोगे नेट इनकम से, या सॉरी नेट प्रॉफिट से। नेट प्रॉफिट कितना दिया है? Sixty nine. Add expenses not related to business, बराबर है? जरा बोलना, पर्टिकुलर रुपीस रुपीस मैं मैं बना लेता हूं। ये भी नहीं पता था मेरे को कि ऐसा डाउट भी आता है। एंड it's normal, ये उम्र में होता है सबके साथ, मेरे साथ नहीं हुआ तुम्हारे साथ हो रहा है। Be normal. छोटा हो गया थोड़ा, एडजस्ट कर लीजिए। अभी मेरे को लाइन मारने नहीं आता है बस।
particular rupees rupees, बस। ए बेटा अभी ध्यान दिया, दो कॉलम नहीं बनाएंगे अपन, इधर थोड़ा जगह छोड़ के बाद में इधर लिख देंगे। हाँ ध्यान दे बेटा, प्रॉब्लम चालू करेंगे अपन नेट प्रॉफिट से, है ना निकिता। फिर अपन क्या करेंगे, इसमें ऐड करेंगे वो खर्चा जो बिजनेस से रिलेटेड नहीं है। बट पहले अपन एडजस्टमेंट को रीड कर लेते, देखते एडजस्टमेंट में कुछ अपने काम का चीज है क्या। पहला दिया है allowable depreciation was rupees ten thousand. अरे डेप्रिसिएशन आ गया, अभी बताए थे तीन चीज होता है, ऊपर नीचे दोनों में, जरा देखना पड़ेगा। ऊपर है क्या? हाँ जी। नीचे है क्या? हाँ जी। क्या करेंगे? ऊपर वाला ऐड, नीचे वाला माइनस। समझता है? आगे बढ़ता है। जनरल खर्चा इंक्लूड फर्नीचर का परचेज पच्चीस सौ रुपए। जनरल खर्चा मतलब बिजनेस का खर्चा है, उसके अंदर फर्नीचर का खर्चा भी है पच्चीस सौ रुपए का। फर्नीचर का खर्चा क्या ये बिजनेस का है? सर अपने को कैसे मालूम पड़ेगा? सर मैं अभी सोच रहा था फर्नीचर बिजनेस में लगता है, है ना, अभी मेरे दिमाग में यही आया, फर्नीचर का खर्चा सर बिजनेस का खर्चा। अरे बिजनेस का रहेगा तो ऐसा माहिती क्यों देगा, है ना। इधर उसने माहिती इसलिए दिया है ताकि आप गेस करो ही नहीं। भाई फर्नीचर खरीदा पर्सनल, बिजनेस का रहता तो ऐसा माहिती नहीं आता है। इंफॉर्मेशन अभी मराठी हिंदी सब पढ़ाना पड़ेगा अपने को, ध्यान दो। आप पढ़ा नहीं रहे हो, वाट लगा रहे हो, ध्यान दो। तो अब ये पच्चीस सौ रुपया क्या है? पर्सनल है, मतलब जनरल खर्चा जो भी किया है ऊपर दिख रहा रहेगा जनरल खर्चा, उसमें से पच्चीस सौ रुपए का जो खर्चा है ना वो पर्सनल है, मतलब वो बिजनेस का नहीं है, बाकी सब बिजनेस का है। तो अपने को जनरल खर्चे में से सिर्फ पच्चीस सौ रुपया इधर लिखना पड़ेगा। तो मैं इधर लिख लेता हूं जनरल एक्सपेंस पच्चीस सौ रुपए। अरे कलता है, पुढ़े जाता है। उसके बाद क्या है, ऑफिस का सैलरी इंक्लूड कर रहा है, salary paid to Mrs X rupees तीन हजार। मिसेज एक्स बॉम्ब ना, क्या लिखा है वो? अरे एक थाम ना जरा, ऐसा मेरे को भी पढ़ने आता है, बी कॉम पढ़ रहा था ना मैं, बी कॉम बोलना जरूरी था तेरे को, हमारे पढ़ती थी नहीं है। Mrs X B com <laughs> ओ मिस्टर मिस अगा इथे write the account for the business. माहिती क्या है इसका जरा ध्यान दो। वो बोल रहा है ऑफिस का सैलरी में हमने मिसेज एक्स, ये मिसेज का मतलब ए थाम रे आदित्य, देखो क्वेश्चन में ना जो नाम दिया वो किसका नाम दिया है, मिस्टर एक्स पहले लाइन पे दिया है, बराबर है, और फिर इधर नीचे दिया मिसेज एक्स, मतलब इनका कुछ तो रिश्ता है, मिसेज मतलब पत्नी। हुआ क्या, पति बोल रहा है बाहर वाले को क्या काम पे रखूं, पढ़ाई किया इसने बीकॉम, जैसा तेरा हो जाएगा। शादी के बाद तेरा पति बोलेगा तू अकाउंट्स लिख, तूने कॉमर्स में इतना पढ़ाई किया तो तेरे को पगार भी देगा मैं, लेकिन पत्नी सोच के पगार नहीं देगा, एम्प्लॉय सोच के पगार देगा। ऐसा हो सकता है भाई, पत्नी है इसको दस हजार पगार दे दूं, पंद्रह हजार पगार दे दूं, पच्चीस, अब घर का ही घर में ही आएगा पैसा। लेकिन इस बंदे ने क्या किया, रिलेशन नहीं रखा, इसने बोला भाई प्रोफेशन इंपॉर्टेंट है, अगर कोई दूसरा बीकॉम ग्रेजुएट को भी रखूंगा तो भी तीन हजार, तेरे को रखा तो भी तीन हजार, क्या इसने एक्स्ट्रा कोई पगार दे रहा है? लग रहा है तुमको तीन हजार कोई ज्यादा पगार है? खुद की वाइफ है फिर भी उसने इसे एज अ एम्प्लॉय ही ट्रीट किया है, मतलब ये पर्सनल खर्चा कर रहा है क्या? इस जगह पे अगर वो उसे पच्चीस तीस हजार देता बीकॉम ग्रेजुएट को, तो भाई तू एक्स्ट्रा पैसा दे रहा मतलब पर्सनल खर्चा कर रहा है। समझ में आया? मतलब ये एक इंफॉर्मेशन प्रेजेंट कर रहा है कि जो ऑफिस का सैलरी है उसके अंदर तीन हजार खर्चा इसके वाइफ का तो है, लेकिन वो वाइफ का खर्चा भी पर्सनल नहीं है, बिजनेस ही है। क्यों? क्योंकि एक बेसिक सैलरी इसको दे रहा है। बात समझा? अगर इसी जगह पे पच्चीस हजार तीस हजार होता, पर्सनल खर्चा है, ऐड कर दे। बात समझा ये? तो अभी तीन हजार ऐड करेंगे क्या? नहीं। क्यों? बेसिक पगार है तीन हजार, ये सब basic nominal amount, nominal amount है, इसलिए आप इसे इग्नोर कर सकते हो। इसे हम बिजनेस का ही खर्चा अक्षदा पवार समझेंगे। क्लियर है? बढ़ते आगे, उसके बाद क्या है, एडवर्टाइजमेंट इंक्लूड पच्चीस सौ for advertisement of souvenirs of the political party. ये क्या होता है सर? सुना नहीं भाई, क्लासेस चला रहा हूं चला रहा हूं, एरिया वाले आ गए, सर चंदा दो ना थोड़ा थोड़ा, गणपति आ रहा है सर, दहीहंडी आ रहा है सर, सर हमारा यार एरिया में इतना आपका चल रहा है सर, थोड़ा तो हमारे लिए कुछ सेवा करो सर, ले दे दिया एडवर्टाइजमेंट के लिए। तो सवाल, क्या ये बिजनेस का खर्चा है? नहीं रे, पर्सनल है। क्यों? एरिया में है, चलाने का बिजनेस, देना पड़ेगा, नहीं तो तोड़ बीड़ के गए, चल रहा है वो भी बंद।
पॉइंट है, मतलब ये पॉलिटिकल पार्टी अहिया जो ने क्या पॉलिटिकल पार्टी नहीं, वहां पर्सनल पार्टी आ जाता है। यहाँ पे ध्यान दो। तो अपने को क्या करने का है, पॉलिटिकल पार्टी का जो खर्चा है, हर्ष आज ही सेट हुआ है बेटा घर, इधर ध्यान दे। तो पॉलिटिकल पार्टी क्या है, पर्सनल खर्चा, और पर्सनल खर्चा हमको क्या करने का है, ऐड करने। तो भैया यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट भी ऐड करेंगे। एडवर्टाइजमेंट कितना, पच्चीस। और कोई एडजस्टमेंट है? खाली एक ही चीज मैंने स्किप किया, वो है डेप्रिसिएशन। समझ में आया? चलिए फिर एडजस्टमेंट तो खत्म हो गया। अब हमारे प्रॉफिट एंड लॉस के पास जाते हैं और देखते हैं कौन कौन सी चीज है जो बिजनेस का नहीं है और लिखा गया है। ऑफिस सैलरी, इसके ऊपर एडजस्टमेंट आया था, हमने सॉल्व कर लिया। जनरल एक्सपेंसेस आया था, solve. Interest on capital of X three thousand, capital of X, X businessman है और उसको ब्याज दिया जा रहा है। बिजनेसमैन खुद के बिजनेस से इंटरेस्ट ले रहा है, मतलब ये तो खुद का फायदा देख रहा है ना, मतलब ये बिजनेस का खर्चा हुआ क्या, पर्सनल खर्चा हुआ, और पर्सनल खर्चा है तो हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। तो यहां पे ऐड करेंगे क्या, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कितना, समझा आपको पक्का? बढ़ते करी ना। उसके बाद क्या दिया है, उसके बाद दिया है बैड डेब्ट्स रिजर्व। याद रखो अगर बिजनेसमैन कोई भी रिजर्व कर रहा है ना, वो बिजनेस के लिए नहीं कर रहा है, खुद के लिए कर रहा है। General reserve, revenue reserve, bad debts reserve, capital reserve कर रहा है। बिजनेस तो खर्चा दिखा रहा है, बट वो रिजर्व बिजनेस के लिए नहीं है, वो सब रिजर्व बिजनेसमैन के लिए, मतलब उसका पर्सनल खर्चा है, वो पर्सनल फायदा होने वाला है, इसलिए वो रिजर्व बाजू में निकाल के रख रहा है। तो बिजनेस का एक्सपेंसेस जरा भी नहीं है। कोई भी चीज के साथ रिजर्व या फंड आया मतलब बिजनेस का खर्चा नहीं है, वो क्या है, पर्सनल है, और पर्सनल है तो इधर आ जाएगा। समझ में आया क्या, क्या है ये, बैड डेब्ट्स रिजर्व पांच हजार। अरे बात समझा? उसके बाद क्या, उसके बाद डेप्रिसिएशन। क्या बताया था, ऊपर वाला ऐड और नीचे वाला माइनस। तो भाई डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन कितना है, पंद्रह हजार। ऐड साइन लिखने की जरूरत नहीं, ऑलरेडी आपने ऐड करके सब लिख रहे ना, ये ऐड की हेडिंग में ही आ रहा है ना, ठीक है। बढ़ेंगे आगे। उसके बाद क्या है, एडवर्टाइजमेंट ले लिया, फायर इंश्योरेंस प्रीमियम। अब फायर इंश्योरेंस घर का है क्या, बिजनेस के लिए हो सकता है ना, तो इसको आप इग्नोर कर सकते हो। डोनेशन, पर्सनल स्पेसिफाई किया है, खाली डोनेशन बोला है, तो क्या होगा? पर्सनल होगा, बिजनेस का होगा, पर्सनल होगा, पर्सनल होगा, बिजनेस, बिजनेस का नहीं पर्सनल है, बिजनेस। अरे डोनेशन, डोनेशन का बिजनेस से खर्चा किया, बस इतना ही सवाल है। अब वही है कि वो डोनेशन जो खर्चा है वो बिजनेस का है या नहीं है। अगर पर्सनल है तो लिखना पड़ेगा, पर्सनल नहीं है तो नहीं लिखना पड़ेगा, सिंपल है। हमने डोनेशन दिया बिजनेस के लिए, खर्चा हुआ पवार, बराबर है कि नहीं? वो जो खर्चा हुआ, सवाल क्या है पवार कि वो डोनेशन पर्सनल खर्चा है क्या बिजनेस का खर्चा है? अगर पर्सनल खर्चा है तो ऐड करना पड़ेगा, पर्सनल खर्चा नहीं है तो इग्नोर करना। मेरा सवाल इतना ही है। तो क्या डोनेशन बोला है तो फिर तुम पर्सनल क्यों बोल रहे हो? क्योंकि डोनेशन है। बिजनेस किसी को डोनेशन नहीं दे सकता है, क्यों दे सकता है ना, तो फिर पर्सनल क्यों? अच्छा आयुष बोल रहा है सर डोनेशन क्यों दूं मैं, क्यों पड़ी है मेरे को डोनेशन देने की? हाँ हाँ मुझे आप भी दे सकते हो क्या? तो अरे बिजनेस के लिए डोनेशन एक्सपेंस है या एक्सपेंस तो है, ये तो बोल दिया उसने। सवाल कि बिजनेस का ये एक्सपेंस है क्या पर्सनल एक्सपेंस है, सिर्फ ये पूछा गया। सबने पर्सनल क्या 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 क्या, ये कुछ नया अकाउंटिंग लैंग्वेज आ रहा है। ओके कंपनी है, अभी ना डोनेशन एक्सपेंस हो गया है, it is expense done. सवाल सिर्फ इतना, बिजनेस और नो पर्सनल है। राहुल, हर्ष, उसने बिजनेस कहां बोला? तू बिजनेस बोल रहा है क्यों भाई? मन में आया सब डोनेशन पर्सनल बोल। ओके ओके, अलग रहना चाहिए ना, मालूम पड़ा अलग ही रह जाएगा। आगे कौन? अच्छा डोनेशन मतलब कोई और पर्सनल तो नहीं है। हाँ क्या बोल रहा है, पर्सनल है डोनेशन। आप आप भी पर्सनल हो किसके? पर्सनल क्या पर्सनल है? सब सब एग्री करते हैं पर्सनल है। हरियाली बड़ा इधर देख, आज पूरा लाइट चमक रहा हमारा, हरा हरा हो गया। बोल कौन? डोनेशन। चलिए ठीक है, देखो यहाँ पे स्पेसिफाई नहीं किया गया डोनेशन फॉर बिजनेस पर्पस या डोनेशन फॉर पर्सनल, स्पेसिफाई नहीं है। तो there is an assumption. What is an assumption? कि भाई जो डोनेशन हम लिख रहे हैं, खर्चा कर रहे हैं, it can be for business और it can be personal. Sir आप क्या सोच रहे हो? मैं भी पर्सनल ही सोच रहा हूं। क्यों? क्योंकि इंफॉर्मेशन नहीं है ना। अगर वो बोल देता डोनेशन फॉर स्पेसिफिक पर्पस, मतलब किसी काम का डोनेशन है, तो हो सकता है बिजनेस के लिए काम हो सकता है, तो बिजनेस का एक्सपेंस है। अभी स्पेसिफाई नहीं किया तो हम डोनेशन को क्या ट्रीट करेंगे? पर्सनल। तो यहाँ पे डोनेशन पर्सनल। काहे इतना टाइम लिए? बोलिए कितना दिया है? पांच हजार। बुझे, बढ़ेंगे आगे। उसके बाद क्या है? एडवांस इनकम टैक्स बिजनेस का है कि नहीं? यस और no? Advance income tax business का है कि नहीं है? वेरी गुड। भाई अभी मैंने वेरी गुड अच्छा वाला बोला नहीं, अभी बदल देती हूँ। इनकम टैक्स बिजनेस का नहीं है, टैक्स बिजनेस का नहीं है, तो फिर वही तो, अरे एडवांस में टैक्स भर दिया है लेना, एडवांस इनकम टैक्स भर दिया है, खर्चा होगा ना। सीधी बात वहां पे क्लियर बोला इनकम टैक्स, इनकम किसको, बिजनेस को होता है कि बिजनेसमैन को? नहीं, जरा ध्यान से, इनकम टैक्स बिजनेस के लिए इनकम टैक्स पर्सनल है। इनकम टैक्स सर क्यों? इनकम टैक्स तो खर्चा हो ना बिजनेस में, नहीं, बिजनेस के लिए टैक्स का कौन सा खर्चा है? वेल्थ टैक्स, जी एस टी, ये सब बिजनेस का expense, property tax, wealth tax, समझ में आ रहा है? ये बिजनेस का। सेल्स टैक्स, वेल्थ टैक्स भी नहीं है, वेल्थ बिजनेसमैन का होता है। Sales tax, M VAT, M VAT तो सुना है ना? अच्छा एम वैट सुना ही नहीं है। जी एस टी सुना है? जी एस टी बिजनेस का खर्चा, G S T, sales tax, penalty, ये सब बिजनेस के लिए, बराबर। लेकिन इनकम वर्ड आ गया, वेल्थ आ गया, प्रॉपर्टी आ गया, ये सब किसका है? बिजनेसमैन का। तो एडवांस इनकम टैक्स या सिर्फ इनकम टैक्स बिजनेसमैन का खर्चा है, बिजनेस का नहीं। ठीक है, पक्का? तो एडवांस में इनकम टैक्स भर दो या टैक्स भर दो, कुछ भी इनकम टैक्स है मतलब वो क्या है? तो इनकम टैक्स पर्सनल है, यहां पे आ जाएगा।
एडवांस इनकम टैक्स कितना है? Four thousand. उसके बाद क्या है? जी एस टी किसका है? बिजनेस का, अभी मैंने बताया आपको, ठीक है। नेक्स्ट इनकम टैक्स, भाई इनकम टैक्स अभी बताया ना, इनकम इनकम टैक्स कितना है? अंडरस्टूड। एक्सपेंसेस साइड हो गया, एडजस्टमेंट भी हमने साथ में ले लिया था, सारे एडजस्टमेंट भी हो गए थे। अब इसको टोटल करेंगे, टोटल चालीस हजार चालीस। होपफुली तुमने किया है टोटल, ऐसा अजम्पशन। अभी इसमें माइनस करेंगे income not related to business और प्रोफेशन। अब वो इनकम जो बिजनेस का नहीं है वो, चलिए स्टार्ट करते हैं। ग्रॉस प्रॉफिट तो बिजनेस का ही होता है, इग्नोर ही मारना है इसको। By interest on bank deposit, bank में पैसा जमा किया है, ब्याज मिल रहा है, पर्सनल आ जाएगा यहाँ पे। Interest on bank deposit કેટલો? Very good. पुढे वहा interest on company deposit, interest on company deposit seven thousand six hundred. अजून क्या है? Refund of income tax for the assessment year, refund कितना? एक हजार। उसके अलावा और एक चीज, डेप्रिसिएशन, ऊपर वाला ऐड तो नीचे वाला माइनस करना था, नीचे वाला एडजस्टमेंट कितना था डेप्रिसिएशन? अरे समझा, इसका टोटल घेता है सब लोग, कितना आता है? Twenty two seven hundred. अभी क्या करने का, इसमें इसको प्लस करने का और इसको माइनस करने का, जो आंसर आता है उसे कहता है income from business profession. समझा? यही है तुम्हारा income from business and profession. Clear हुआ? इसमें गवर्नमेंट की तरफ से कोई डिडक्शन नहीं है। अब तक दो टॉपिक था, सैलरी और हाउस प्रॉपर्टी। सैलरी में सोलह का डिडक्शन, चौबीस का हाउस प्रॉपर्टी, इधर कोई डिडक्शन नहीं। बात समझा? इधर सिंपल है, net profit add expenses less income. Receipt payment है तो add business related receipt minus business related payment, खत्म। टॉपिक समझा? इसमें कुछ भी डिडक्शन नहीं है, इसमें कंसेप्ट्स और भी चीजें आने वाली है, बट ये बेसिक चीजें तो याद रखनी।
ठीक है, पक्का। होपफुली आपको वीडियो पसंद आ रहेगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, फ्रेंड्स ग्रुप में शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching the video.